नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel में। अगर आप भी यूपीएसआई का एग्जाम देने जा रहे हैं दोस्तों, तो ये पाँच छः चैप्टर हैं, यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन आने की संभावना बनी हुई है और एक ना एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा भी जा रहा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेंगे, जैसा कि आपने थंबनेल पे देखा, हम यहाँ से पांच चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं। एक एक करके दोस्तों चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। बहुत ध्यानपूर्वक वीडियो देखिए, एक दो क्वेश्चन दोस्तों आपको यहाँ से जरूर मिलेगा। तो पहला चैप्टर है हमारा मानवाधिकार संरक्षण। यहाँ से बनने वाले जो Mcq रहेंगे उनको हम डायरेक्ट सॉल्व करेंगे और अच्छे से एक एक आंसर आपको बताते हुए चलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम पर राष्ट्रपति की अनुमति प्राप्त हुई। तो इस पे जो अनुमति दी थी राष्ट्रपति ने 8 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को। राइट आंसर रहेगा दोस्तों फर्स्ट वाला। क्वेश्चन सेकंड है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के गठन का प्रावधान है, है ना। तो ये कहाँ पे किया गया दोस्तों? धारा तीन के अंतर्गत किया गया। राइट आंसर ए रहेगा इसका। क्वेश्चन थर्ड पे आते हैं, इस अधिनियम में कुल कितनी धाराएं हैं? तो इसमें टोटल धाराएं हैं दोस्तों तैंतालीस। राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन फोर है, राज्य मानवाधिकार आयोग के गठन का प्रावधान है। तो ये प्रावधान किया गया है दोस्तों, राइट आंसर इसका बी रहेगा, धारा 21 में। क्वेश्चन फाइव है, यह अधिनियम कब प्रवर्तन में आया, मतलब कब से लागू किया गया था इसको? तो लागू किया गया था दोस्तों 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे को। राइट आंसर भी रहेगा। क्वेश्चन सिक्स पे आते हैं, यह अधिनियम कहाँ लागू है, है ना। तो इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। तो यह अधिनियम कहाँ पे लागू है दोस्तों? तो यह अधिनियम राइट आंसर रहेगा इसका सी, है ना, सी आंसर राइट रहेगा। हालांकि ये अपडेटेड बुक नहीं है तो जम्मू कश्मीर को छोड़ के बता रहा है, लेकिन अभी पूरे देश पे लागू है ये। क्वेश्चन सेवन है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष हो सकेगा। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का जो सदस्य होता है दोस्तों, राइट आंसर बी रहेगा, जो उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश रहा हो, बी आंसर। क्वेश्चन एट है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय है। तो इसका जो मुख्यालय है दोस्तों दिल्ली में है। राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नाइन है, राष्ट्रीय आयोग के गठन की प्रक्रिया का वर्णन है। इसका जो वर्णन किया गया है दोस्तों, किया गया है धारा तीन से ग्यारह के अंतर्गत। बी आंसर राइट रहेगा। क्वेश्चन इलेवन है, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम का आधार है। तो इसका जो आधार है दोस्तों ये सभी है, इसका राइट आंसर रहेगा आपका डी। आप वीडियो को पॉज करके अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन इलेवन पे आते हैं, राष्ट्रीय आयोग के कार्य एवं शक्तियों का वर्णन किस धारा में है? तो इसका जो वर्णन किया गया है दोस्तों, किया गया है धारा बारह से सोलह के बीच। सी आंसर। ट्वेल्व क्वेश्चन पे आते हैं, आयोग की जांच प्रक्रिया का उल्लेख किन धाराओं में है? तो यह है दोस्तों धारा सत्रह से बीस तक। ए आंसर राइट होगा। थर्टीन क्वेश्चन पे आते हैं, राज्य मानवाधिकार आयोग का उल्लेख किन धाराओं में है? तो इसका जो उल्लेख किया गया है दोस्तों, ये किया गया है धारा 21 से 29 तक। 14 क्वेश्चन है, मानवाधिकार आयोग कौन सा दंड दे सकेगा, है ना? तो ये दंड तो दोस्तों कोई नहीं देता, केवल संतुष्टि कर सकता है। राइट आंसर डी रहेगा इसके लिए। क्वेश्चन 15 है, राष्ट्रीय आयोग की जांच का आधार है, है ना? तो राष्ट्रीय आयोग की जांच का जो आधार होता है वो होता है दोस्तों डी, है ना, यानी कि तीनों ही कारण प्रभावी हैं। 16 क्वेश्चन है, मानवाधिकार न्यायालय की स्थापना कौन कर सकेगा? तो इसकी स्थापना करता है दोस्तों राज्य सरकार उच्च न्यायालय की सहमति से, सी आंसर। 17 क्वेश्चन है, 17 क्वेश्चन में कह रहा है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष होगा, है ना? तो इस क्वेश्चन को हम ऊपर डिस्कस कर चुके हैं, उच्चतम न्यायालय का मुख्य सेवानिवृत्त, है ना, न्यायाधीश जो होंगे मुख्य न्यायाधीश, ए आंसर। राज्य वाले की बात है तो आप अच्छे से समझ सकते हैं, राज्य और केंद्र दोनों में ही काम करता है ये। 18 क्वेश्चन पे आते हैं, अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति कौन करेगा? तो इसकी जो नियुक्ति करता है दोस्तों एक समिति करती है। इनकी नियुक्ति कौन करता है? इनकी एक समिति होती है, वही इसकी नियुक्ति करती है, डी आंसर। क्वेश्चन 19 है, किस विनियम के अनुसार आयोग का मुख्यालय दिल्ली में होगा, है ना? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों इसका बी वाला, विनिमय विनियम 3 के अनुसार, बी आंसर। 20 क्वेश्चन है, आयोग अपनी बैठक विनियम 4 के अनुसार कहां कर सकेगा? तो ये कर सकेगा दोस्तों दिल्ली स्थित कार्यालय में, आवश्यकता अनुसार भारत में किसी भी स्थान पर। तो इसका मतलब ये हुआ सी आंसर ठीक है, ए और बी दोनों ही विकल्प सही हैं इसके लिए। 21 क्वेश्चन है, परिवाद को निस्तारित करने की प्रक्रिया का उल्लेख है, तो ये उल्लेख किया गया है दोस्तों विनियम 8 में, सी आंसर राइट होगा। 22 क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन किस विनियम के अनुसार केंद्र व राज्य सरकार को भेजेगा? तो ये भेजेगा विनियम 14 के अनुसार, सी आंसर। 23 क्वेश्चन है, आयोग अपना अन्वेषक दल किस विनियम के अनुसार रखेगा? तो ये रखेगा दोस्तों विनियम 15 के अनुसार। अगर दोस्तों आपको इसका पूरा पीडीएफ चाहिए और पूरा मूल विधि का लगभग 500 क्वेश्चन का हमारे पास पीडीएफ है, तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से आप इसकी पूरी पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो यहाँ से दोस्तों जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो हमने कवर कर लिए हैं। चलिए अगले चैप्टर पे आते हैं और देखते हैं वहां से किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। अगला चैप्टर है दोस्तों हमारा जन सूचना का अधिकार। तो यहाँ से देखते हैं कि कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, एक एक करके क्वेश्चनों को कवर करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, उत्तर प्रदेश में उक्त अधिनियम किस तिथि को लागू हुआ? आपको पता है जन सूचना अधिकार की बात कर रहा है कि जन सूचना अधिकार उत्तर प्रदेश में किस तिथि को लागू हुआ था, तो ये हुआ था दोस्तों 21 जून 2005 को। राइट आंसर बी रहेगा यहाँ से। क्वेश्चन सेकंड पे आते हैं, इस अधिनियम की किस धारा में राज्य सूचना आयोग का उल्लेख किया गया है? क्वेश्चन सेकंड को ध्यानपूर्वक देखिए दोस्तों, तो ये किया गया टू टा में, है ना, राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन थर्ड पे आते हैं, धारा दो चा में कौन सी बात सूचना अधिकार में नहीं आती है, है ना? तो कौन सी बात नहीं आती है दोस्तों? बैंक खाता नहीं आता। राइट आंसर सी हो जाएगा। क्लियर। चलिए क्वेश्चन फोर पे आते हैं। क्वेश्चन फोर है, सभी भारतीयों को सूचना का अधिकार किस धारा में प्रदत्त किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों धारा तीन में। राइट आंसर बी हो जाएगा यहां से। क्वेश्चन फाइव पे आते हैं, लोक प्राधिकारी की बाध्यताओं का उल्लेख अधिनियम की किस धारा में किया गया है? तो ये किया गया है धारा चार में, सी आंसर। क्वेश्चन सिक्स पे आते हैं, इस अधिनियम को पारित करते समय धारा 24 के अनुसार द्वितीय अनुसूची के कितने संगठनों को सूचना देने में मुक्त किया गया था? तो किया गया था दोस्तों 22। राइट आंसर इसका बी वाला हो जाएगा। क्वेश्चन सेवन है, सूचना अधिकारियों के पदनाम का उल्लेख किस धारा में है? तो इसका उल्लेख किया गया है दोस्तों धारा पांच में, बी आंसर। क्या क्वेश्चन एट है, क्या सूचना पाने वाले के लिए कोई शुल्क देना पड़ता है? तो क्या शुल्क देना पड़ता है दोस्तों? कोई शुल्क नहीं देना पड़ता, ये निःशुल्क होती है। सूचना का अधिकार आपको पता है बिल्कुल निःशुल्क है। क्वेश्चन नाइन पे आते हैं, लिखा है उत्तर प्रदेश में राज्य लोक सेवा आयुक्त का कार्यकाल वर्ष 2009 में कहाँ था, है ना? तो कहाँ था दोस्तों? राइट आंसर हो जाएगा इसका B, Jawahar Bhawan Lucknow, B answer. Question ten है, धारा छह के अनुसार सूचना किस भाषा में मांगी जा सकती है? तो ये किसी भी भाषा में मांगी जा सकती है दोस्तों, चाहे वो आपकी स्थानीय भाषा हो, हिंदी, अंग्रेजी, यानी कि राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। यानी संविधान में जो 22 भाषाएं हैं इनमें से किसी भी भाषा में सूचना मांगी जा सकती है। सी आंसर राइट रहेगा। क्वेश्चन इलेवन है, किस धारा अनुसार सूचना के प्रकट किए जाने की छूट दी गई है? तो ये छूट दी गई है दोस्तों, राइट आंसर इसका ए वाला हो जाएगा। सूचना से मुक्त धारा आठ में कितने खंड हैं? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों रहेगा तीन, सी आंसर। इस अधिनियम में कितने अध्याय हैं? तो इस अधिनियम के अंतर्गत जो अध्याय आते हैं दोस्तों छह अध्याय आते हैं, सी आंसर राइट रहेगा इसके लिए। फोर्टीन क्वेश्चन है, इस अधिनियम में कितनी धाराएं हैं? तो इस अधिनियम के अंतर्गत आती हैं दोस्तों कुल इकतीस धाराएं। फिफ्टीन क्वेश्चन है, केंद्रीय सूचना आयोग में अधिकतम कितने उपायुक्त हो सकते हैं? तो इसमें हो सकते हैं दोस्तों दस, राइट आंसर सी। क्वेश्चन सिक्सटीन है, इस अधिनियम के अध्याय चार का संबंध है। तो अध्याय चार का संबंध है दोस्तों राज्य सूचना आयोग से, बी आंसर राइट रहेगा। सेवनटीन क्वेश्चन है, सूचना आयोग की शक्तियों का उल्लेख किस धारा में किया गया है? तो इसका उल्लेख किया गया है धारा अट्ठारह में, राइट आंसर ए। धारा अट्ठारह में क्या वर्णित है? तो इसमें वर्णित है दोस्तों शक्तियां और कृत्य, यानी कि सी आंसर राइट होगा, यानी कि ए और बी दोनों ही विकल्प ठीक हैं। क्वेश्चन नाइनटीन है, किस धारा में दंड का प्रावधान है? तो दंड का जो प्रावधान है दोस्तों धारा बीस के अंतर्गत है, ए आंसर। क्वेश्चन ट्वेंटी है, इस अधिनियम में अधिकतम दंड है, तो कितना दंड दिया जा सकता है? पच्चीस हजार रुपये तक का जुर्माना, बी आंसर। चलिए ट्वेंटी वन क्वेश्चन पे आ जाते हैं, इस अधिनियम में दंड का प्रावधान है, कितनी बार दंड का प्रावधान है ये आपको बताना है। तो इसमें है दोस्तों राइट आंसर हमारा जो रहेगा वो बी वाला हो जाएगा, प्रतिदिन, है ना, बी आंसर।
22 क्वेश्चन है, इस अधिनियम में ए फोर साइज की नकल देने के लिए कितना पैसा देना होगा? तो कितना पैसा देना होगा दोस्तों? दो रुपये देने होंगे। बी आंसर। 23 क्वेश्चन है, इस अधिनियम में एक फ्लॉपी में सूचना देने के लिए कितनी फीस देनी होगी? यानी कि जो डिस्क में अगर आपको डिजिटली फॉर्म में सूचना चाहिए तो, है ना, तो तब आपको देने होंगे पचास रुपये। बी आंसर। फ्लॉपी मतलब आपके सामने डीवीडी वगैरह भी हो सकती है इसमें, इसका कहने का मतलब ये है। 24 क्वेश्चन पे आते हैं, फीस के लिए डीजीपी उत्तर प्रदेश महोदय को कौन सा आदेश निर्गत है? इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों सर्कुलर 55, ए आंसर। 25 क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 कब से प्रवर्तन में आया, है ना। तो इस क्वेश्चन को हम पहले भी ऊपर डिस्कस कर चुके थे, 12 जून आपने देखा ही होगा 25। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों 12 अक्टूबर 2005 से। समुचित सरकार से तात्पर्य है, तो समुचित सरकार से तात्पर्य क्या होता है दोस्तों? राज्य व केंद्र सरकार, है ना। समुचित सरकार राज्य और केंद्र दोनों को मिलाकर बोलेंगे। सी आंसर। क्वेश्चन 27 है, सक्षम अधिकारी से अभिप्रेत है, तो क्या अभिप्रेत है दोस्तों? ये सभी हो जाएंगे, ए बी सी तीनों ही विकल्प ठीक है, यानी कि विकल्प डी वाला सही होगा। ये अधिनियम कहाँ लागू है? तो ये अधिनियम दोस्तों आप बहुत ध्यानपूर्वक देखिएगा इसको, जम्मू कश्मीर के अतिरिक्त समस्त भारत में। अब इस जम्मू कश्मीर में भी लागू है ना, तब जम्मू कश्मीर अलग हुआ करता था, अब ये पूरे भारत में लागू है। तो अभी आप विकल्प आएगा तो आप पूरे भारत को टिक करेंगे। 29 सूचना का अधिकार प्राप्त होगा, तो सूचना का अधिकार कोई भी मांग सकता है दोस्तों, समस्त नागरिक, चाहे महिला हो या पुरुष। बी आंसर। सूचना का अधिकार दिया गया है, कौन सी धारा में आता है दोस्तों ये? तो ये आता है धारा तीन में। ये ध्यान रखना, धारा से ही संबंधित वीडियो है आपका, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन जाते हैं। थर्टी वन क्वेश्चन पे आते हैं, सूचना के प्रकटीकरण से छूट है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा धारा आठ में, ए आंसर। थर्टी टू क्वेश्चन है, केंद्रीय सूचना आयोग के गठन का प्रावधान है, तो इसका प्रावधान है दोस्तों धारा बारह के अंतर्गत। थर्टी थ्री क्वेश्चन है, केंद्रीय सूचना आयोग में रहेंगे, तो कौन-कौन रहेंगे दोस्तों इसमें? तो मुख्य सूचना आयुक्त और दस सदस्य। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि केंद्रीय सूचना आयुक्त में कितने सदस्य होते हैं, तो दस सदस्य होते हैं और एक मुख्य सूचना आयुक्त होता है, तो ग्यारह लोग कुल मिला के होते हैं ना, इस तरह से भी क्वेश्चन आ जाता है। थर्टी फोर क्वेश्चन है, केंद्रीय सूचना आयोग का गठन किया जा सकेगा, है ना, तो केंद्रीय सूचना आयोग का जो गठन किया जा सकता है दोस्तों वो केंद्र सरकार के द्वारा किया जा सकता है। चूंकि केंद्र सरकार की बात हो रही है तो केंद्र सरकार ही करेगी इसका गठन, ठीक है। थर्टी फाइव, समुचित सरकार द्वारा नियम बनाने की शक्ति है, है ना, तो धारा सत्ताईस के अंतर्गत ही शक्ति दी गई है।
क्लियर हो गया? तो दोस्तों यहां से 35 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने आप देख लिए हैं। चलिए अगले चैप्टर पे आते हैं और देखते हैं कि कितने अच्छे क्वेश्चन वहां से बनते हैं। अगला चैप्टर है दोस्तों हमारा भ्रष्टाचार निवारक अधिनियम। काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यहां से भी क्वेश्चन बनने के चांस बन जाते हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन फर्स्ट को। क्वेश्चन फर्स्ट है, निर्वाचक की परिभाषा है। तो निर्वाचक की जो परिभाषा होती है दोस्तों वो होती है धारा दो आ में। राइट आंसर ए हो जाएगा हमारा यहाँ से। क्वेश्चन सेकंड पे आते हैं, लोक कर्तव्य से अभिप्रेत है। तो थोड़ा सा छोटा नहीं होगा दोस्तों, ये इसको जूम नहीं कर पाएंगे हम, जूम इन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ए वाला हो जाएगा, है ना। ऐसा कोई कर्तव्य जिसके निर्वहन में राज्य, जनता या समाज को क्षति है, है ना। राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन थर्ड पे आते हैं, विशेष न्यायाधीशों की नियुक्ति का अधिकार है। तो इसका जो अधिकार है दोस्तों राज्य और केंद्र सरकार के पास है, सी आंसर। क्वेश्चन फोर पे आते हैं, विशेष न्यायाधीश के अधिकार व प्रक्रिया वर्णित है। तो ये वर्णित है दोस्तों धारा पांच के अंतर्गत, सी आंसर राइट रहेगा। क्वेश्चन फाइव है, विशेष न्यायाधीश के रूप में नियुक्त होने हेतु व्यक्ति, है ना, तो इसको पूरा करना है हमको। क्वेश्चन फाइव, तो ये सभी योग्यताएं दोस्तों इसके अंतर्गत होनी चाहिए। तो डी आंसर बिल्कुल राइट होगा हमारा, यहां से डी को करेक्ट करेंगे। क्वेश्चन सिक्स है, विशेष न्यायाधीश किस प्रक्रिया को अपनाएगा? तो ये अपनाएगा दोस्तों वारंट मामलों के विचार हेतु प्रक्रिया को। सी आंसर इसके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। सेवन क्वेश्चन पे आते हैं, लोक सेवक पर भ्रष्ट या अवैध साधनों द्वारा असर डालने हेतु परिश्रमण लेना वर्णित है। तो ये किस धारा में? धारा आठ के अंतर्गत, ए आंसर। क्वेश्चन एट है, किस धारा में स्पष्ट है कि अभियुक्त व्यक्ति सक्षम साक्षी है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो ए वाला रहेगा, धारा इक्कीस में। क्वेश्चन नाइन है, संक्षिप्त विचारण करने की शक्ति दी गई है। तो ये दी गई है दोस्तों धारा छह में, बी आंसर राइट रहेगा इसके लिए। क्वेश्चन टेन है, इस अधिनियम के प्रावधानों के अधीन दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर द्वारा प्रदत्त अपील एवं पुनरीक्षण के अधिकार कौन प्रयोग में ला सकता है? तो प्रयोग में ला सकता है दोस्तों उच्च न्यायालय, बी आंसर बिल्कुल सही है इसके लिए। इलेवन क्वेश्चन है, किस धारा में उपबंध है कि रिश्वत देने वाला अपने कथन पर अभियोजित ना होगा, है ना। तो राइट आंसर इसके लिए हो जाएगा बी, धारा चौबीस में। ट्वेल्व क्वेश्चन है, इस अधिनियम द्वारा कौन सी विधियां निरा निरसित की जाती हैं? तो इसमें की जाती हैं दोस्तों ए वाला भी ठीक है और बी वाला, यानी कि राइट आंसर सी वाला बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन थर्टीन है, अपील व पुनरीक्षण का प्रावधान है। तो इसका जो प्रावधान किया गया है दोस्तों वो किया गया है धारा सत्ताईस में, राइट आंसर रहेगा यहां से सी वाला। क्वेश्चन फोर्टीन पे आते हैं, लोक सेवक पर भ्रष्ट या अवैध साधनों द्वारा या असर डालने के लिए परिपोषण लेने का दंड है। तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों ए और सी दोनों हो जाएगा, पांच वर्ष तक का कारावास और न्यूनतम छह माह का कारावास, ठीक है। तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो डी वाला बिल्कुल सटीक हो जाएगा।
क्वेश्चन 15 है, बैंक वहियों के अवलोकन का अधिकार है, तो ये अधिकार है दोस्तों पुलिस अधीक्षक से अन्य निम्न को। राइट आंसर बी। विवेचना के लिए प्राधिकृत व्यक्ति है, तो विवेचना के लिए जो प्राधिकृत व्यक्ति है दोस्तों वो right answer A B C यानी कि डी आंसर हमारा बिल्कुल सही रहेगा। बैंक कार वहियों के अवलोकन का अधिकार वर्णित है, तो ये किस धारा में वर्णित किया गया है? तो ये किया गया है धारा 18 के अंतर्गत। बी आंसर राइट रहेगा। ये किसे प्रभावित नहीं करेगा? तो ये प्रभावित नहीं करेगा दोस्तों आर्मी एक्ट, वायुसेना और नेवी, यानी कि इनसे बिल्कुल विमुक्त है ये। डी आंसर। मिलिट्री, जल सेना, वायुसेना या अन्य विधि को प्रभावित ना होना वर्णित है, ये किस में लिखा गया है? तो ये धारा 25 में लिख दिया गया है इस बात को। बी आंसर। इस अधिनियम में कुल कितनी धाराएं हैं? तो इसके अंतर्गत जो धाराएं आती हैं दोस्तों वो आती हैं 31। बी आंसर राइट होगा। 21 क्वेश्चन है, इस अधिनियम की प्रस्तावना है, तो इस अधिनियम की प्रस्तावना रिश्वत व भ्रष्टाचार निवारण के वर्तमान फार्मूला को समेकित व संशोधन का अधिनियम। ए आंसर। 22 क्वेश्चन है, भ्रष्टाचार निवारक भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम कब प्रवृत्त हुआ था? तो ये कब से आया था? तो ये आया था 9 सितंबर 1988 से इसको लागू किया गया है, यानी कि इस पे विधि बनाई गई थी, कानून बनाया गया था। 23 क्वेश्चन है, भ्रष्टाचार निवारक अधिनियम 1988 के लागू होने के भारतीय दंड संहिता की कौन सी धाराओं का लोप हुआ? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो धारा इकसठ और पैंसठ का लोप हो गया था तब। क्वेश्चन 24 है, धारा 7 व 11 के दुष्प्रेषण पर धारा 12 में अधिकतम दंड कितने का दिया जा सकता है, यानी कि कितना कारावास दिया जा सकता है? तो 5 वर्ष तक का दिया जा सकता है। राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है। 25 क्वेश्चन है, लोक सेवक यदि आपराधिक अनाचार करेगा तो उसे कम से कम कितनी अवधि के कारावास का दंड दिया जा सकता है? तो उसे दिया जा सकता है दोस्तों कम से कम 1 वर्ष का। कम से कम पूछ रहा है तो 1 वर्ष, अधिक से अधिक 5 वर्ष। 26, लोक सेवक द्वारा पदीय कार्य के लिए वैध पारिश्रमिक से भिन्न इनाम का लिया जाना किस धारा में दंडनीय बताया गया है? तो ये धारा 7 में बताया गया है कि आप अपनी सैलरी से ज़्यादा किसी भी कर्मचारी यानी कि किसी भी जनता से आप कोई पैसा की मांग नहीं करेंगे, क्योंकि ये एक दंडनीय अपराध है। A answer. 27 क्वेश्चन है, इस अधिनियम में सामान्य कारावास की अवधि कितनी होती है? तो ये होती है दोस्तों कम से कम 6 माह। C answer. 28, धारा 8, 9, 10 एवं 12 के अधीन वर्णित अपराधों के लगातार करने पर अधिकतम कितनी अवधि के कारावास का दंड दिया जा सकता है? तो ये दिया जा सकता है दोस्तों 7 वर्ष तक का कारावास। D answer. 29, इस अधिनियम में उत्तर प्रदेश पुलिस के किस अधिकारी द्वारा विवेचना की जा सकती है? तो ये विवेचना की जा सकती है दोस्तों पुलिस उपाधीक्षक के द्वारा। A answer.
थर्टी क्वेश्चन, क्या न्यायालय किसी लोक सेवक पर अभियोजन बिना पूर्व स्वीकृति के कर सकता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा सी, धारा 19 के अनुसार स्वीकृत के उपरांत किया जा सकता है। सी आंसर राइट है इसके लिए। थर्टी वन क्वेश्चन है, किस धारा अनुसार अभियुक्त व्यक्ति सक्षम साक्षी होता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों धारा 21 में इसको बताया गया है। थर्टी टू क्वेश्चन है, क्या रिश्वत देने वाले को उसके कथन पर अभियोजित किया जा सकता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा धारा 24 के अंतर्गत कभी नहीं, है ना, डी आंसर राइट हो जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों हमने भ्रष्टाचार निवारक से भी क्वेश्चन देख लिए हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बनते हैं। चलिए अगले चैप्टर पे आते हैं और देखते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। चैप्टर अगला है दोस्तों हमारा IT act, यानी कि साइबर अपराध से संबंधित जो क्वेश्चन बनते हैं परीक्षाओं में उनको हम देखेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन यहाँ से थोड़े कम ही रहने वाले हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, साइबर अपराध से संबंधित अधिनियम कौन सा है, है ना। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों बी वाला है, सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000, सन 2000 में इसको लाया गया था। क्वेश्चन अगला है हमारा, कंप्यूटर नेटवर्क से अभिप्रेत है, है ना। तो इसका क्या मतलब होता है क्वेश्चन सेकंड, तो इसका मतलब होता है ए तथा बी दोनों ही। कंप्यूटर स्रोत से तात्पर्य है, तो कंप्यूटर स्रोत से जो तात्पर्य होता है दोस्तों सॉफ्टवेयर, कंप्यूटर, कंप्यूटर व्यवस्था, यानी कि राइट आंसर हमारा डी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन फोर है, साइबर अपीलीय प्राधिकरण की स्थापना है। साइबर अपीलीय प्राधिकरण की जो स्थापना है दोस्तों धारा 48 के अंतर्गत है, ए आंसर। क्वेश्चन फाइव है, साइबर अपीलीय प्राधिकरण के घटक हैं, तो इसके जो घटक हो जाएंगे दोस्तों वो हो जाएंगे धारा उनचास के अंतर्गत। साइबर अपीलीय प्राधिकरण का गठन करेगा, है ना, तो इसका जो गठन करेगा दोस्तों वो कौन करेगा, केंद्र सरकार करेगी, राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन सेवन, कंप्यूटर तंत्र की नुकसानी के जिस सस्ती अंकित है, है ना, प्योर हिंदी में लिखा हुआ है दोस्तों, धारा 43 में इसको वर्णित किया गया है। क्वेश्चन एट है, सूचना वापसी दिए जाने में असफलता के लिए सस्ती है, है ना, सस्ती का मतलब आप समझते होंगे अच्छे से, तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों धारा 44। अवशिष्ट शक्तियां हैं, तो अवशिष्ट शक्तियां कहां पर हैं दोस्तों, तो धारा 45 के अंतर्गत हैं, ए आंसर राइट होगा। क्वेश्चन टेन पे आते हैं, साइबर अपीलीय प्राधिकरण से अभिप्रेत है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा साइबर अपीलीय विनियम प्राधिकरण। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे दोस्तों। अब देखते हैं दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर, वहां से दोस्तों आपको एक क्वेश्चन जरूर परीक्षा में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए कवर करते हैं वहां से बनने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। अगला काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों निर्णित वाद। यहां से दोस्तों एक क्वेश्चन जरूर पूछा जा रहा है यूपीएसआई में, तो बहुत ध्यानपूर्वक देखिए, 20 से 25 क्वेश्चन हम यहां से कवर करने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन है आर बनाम लिपमैन, ये बात किससे संबंधित था दोस्तों, तो राइट आंसर इसका रहेगा ए, मततता पर आधारित था ये, ए आंसर। क्वेश्चन सेकंड है, किस बात में लॉर्ड अरविजर ने कहा था कि ये उक्ति कि कोई व्यक्ति अपराधी नहीं है जब तक कि उसका मन अपराधी ना हो, आंग्ल विधि से भी पुराना है। तो ये किस पे था दोस्तों? इसका जो राइट आंसर रहेगा वो बी रहेगा, आर बनाम अलाडे, है ना, बी आंसर राइट है इसका। क्वेश्चन है हमारे पास थर्टीन, किस बात में बताया गया इन दिनों जब अपराधी को अनेक आदेशों एवं विनियमों द्वारा इस हद तक निष्प्रभावी कर दिया जाता है कि अत्यधिक अनुपालनीय प्रजा को भी कभी-कभी विधि के अतिक्रमण को बचाने में कठिनाई होने लगती है, अतः पूर्वापेक्षा इस सिद्धांत का अनुकरण अनुसरण करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों हार्डिंग बनाम प्राइस, ए आंसर राइट है इसका। क्वेश्चन फोर है, एम्परर बनाम नौश अली खां वाद ये किससे संबंधित था? तो ये संबंधित था दोस्तों चोरी पे, है ना, बी आंसर। ओम प्रकाश बनाम तिलक चंदवाद ये किस पे था? तो ये बात था दोस्तों हत्या के प्रयत्न पर, बी आंसर। क्वेश्चन है सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा वाद सामान्य आशय पर आधारित संयुक्त दायित्व के सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो नहीं है दोस्तों रेक्स बनाम गोविंदा, डी आंसर राइट रहेगा इसके लिए। यहां से एक क्वेश्चन जरूर आ रहा है दोस्तों, ध्यानपूर्वक देखिएगा वीडियो को। क्वेश्चन सेवन है, किस वाद में तैयारी व प्रयत्न में अंतर बताया गया? तो ये बताया गया दोस्तों इन री बनाम बाबजे, बी आंसर। एट क्वेश्चन है, सम्मति से करित की गई मृत्यु पर वाद है, है ना, तो ये वाद है दोस्तों दशरथ पासवान बनाम बिहार राज्य, ए आंसर। क्वेश्चन नाइन है, धारा चौबीस व समान आशय में अंतर पर वाद है, तो इस पे ये वाद है दोस्तों महबूब शाह बनाम सम्राट, ए आंसर। क्वेश्चन टेन पे आते हैं, के एन मेहरा बनाम राजस्थान वाद किस पे आधारित है? तो ये आधारित है दोस्तों सी आंसर, इस पे चोरी पे है ये। मदन लाल बनाम राजस्थान वाद किस पर है? तो ये है दोस्तों बलात्कार के प्रयत्न से। ट्वेल्व क्वेश्चन, किस वाद में संतोष मानव वध व हत्या में अंतर किया गया? तो ये किस वाद में है? तो ये इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों रेक्स बनाम गोविंदा, ए आंसर। सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है, आप वीडियो को पॉज करके यहाँ से अच्छे से सूची वन को सूची टू से सुमेलित कर सकते हैं। हम इसका राइट आंसर आपको बता देते हैं। थर्टीन का जो राइट आंसर रहने वाला है वो बी वाले से मैच हो जाएगा। क्वेश्चन फोर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सा बात तथ्य की भूल के आधार पर बचाव से संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों सी आर बनाम टॉप्सन। धारा चौबीस, क्वेश्चन फिफ्टीन है, धारा चौबीस एवं धारा एक सौ उनचास में अंतर पर वाद है, है ना, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों बी वाला, मोतीदास बनाम बिहार राज्य, बी आंसर। सिक्सटीन क्वेश्चन, निम्नलिखित वादों में से कौन सा वाद मना स्थिति के सिद्धांत पुनर्जीवन से संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों ब्रेड बनाम वुड, बी आंसर।
क्वेश्चन 17 है, ये ध्यान रखना चाहिए कि अन्य वस्तुओं की तरह अपराध में वे भी कार्य करते हैं जो मात्र खड़े रहते हैं या प्रतीक्षा करते हैं। उपयुक्त कथन निम्नलिखित में से किसका है? ये कथन किसने कहा है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो ये रहेगा लॉर्ड समनर एवं बारिंद्र कुमार घोष बनाम सम्राट। ए आंसर इसका राइट होगा बिल्कुल। 18 क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में से किस बाद में वाइल्ड ब्रीच टेस्ट प्रतिपादित किया गया था? तो ये किया गया था दोस्तों आर बनाम आर्नोल्ड, डी आंसर। रामक्का मामला है, रामक्का का मामला है तो दोस्तों ये किससे संबंधित है? तैयारी एवं प्रयत्न करने से, बी आंसर। ट्वेंटी क्वेश्चन है, प्रीवी कैंसिल के समक्ष पोस्ट मास्टर हत्या के मामले में निर्णय दिया गया था। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों लॉर्ड समनर के द्वारा, ए आंसर। 21 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बात नशे से संबंधित नहीं है? तो नशे से संबंधित बात दोस्तों इसमें सी नहीं है, आर बनाम मैकनाटन। 22 क्वेश्चन है, किस मामले में निर्धारित किया, क्वेश्चन 22 है, किस मामले में निर्धारित हुआ कि गिरफ्तारी किए गए व्यक्ति को 24 घंटे से अधिक निरुद्ध किया जाना एवं संवैधानिक प्रत्याभूति है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों दोनों ही गलत है ना, ए और बी दोनों ही इसके लिए गलत, तो डी आंसर राइट होगा। 23 क्वेश्चन है, यदि जंगम संपत्ति में उद्घोषित व्यक्ति का हिस्सा है तब उसकी कुर्की कब्जा लेकर ना की जा सकेगी, अतः ऐसी संपत्ति का विक्रय वैध नहीं है, ये निर्णय हुआ है। तो ये निर्णय हुआ है दोस्तों हाकिम सिंह बनाम राज्य 1971, डी आंसर इसके लिए बिल्कुल सही रहेगा। तो दोस्तों यहाँ से हमने पांच चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं जो यूपीएसआई के मूल विधि से पूछे जाने के चांस रहते हैं। यहाँ से आपको एक ना एक क्वेश्चन परीक्षा में देखने को जरूर मिलेगा। आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और इसका पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।